Desh ab tak news channel में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर gohana से आ रही है। gohana में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की जो रैली है वो उनतीस जनवरी को बड़ी रैली जो है gohana में होनी है और जिसका मुआयना करने के लिए gohana सोनीपत से लोकसभा सांसद रमेश चंद्र कौशिक gohana पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने रैली स्थल का जायजा लिया। उसके बाद जो है gohana के सोनीपत रोड स्थित पीडब्ल्यू रेस्ट हाउस में जो है अधिकारियों की मीटिंग मिली। बता दें कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह उनतीस जनवरी को gohana में एक बड़ी रैली को संबोधित करेंगे और सोनीपत के सांसद रमेश चंद्र कौशिक ने आज gohana पहुंचे और इस दौरान अधिकारियों के साथ मीटिंग ली और रैली स्थल का जायजा भी लिया। इस दौरान रमेश चंद्र कौशिक ने कहा कि gohana में उनतीस जनवरी को भाजपा के शीर्ष नेता और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दिल्ली से आएंगे और जहां पर gohana में एक बड़ी रैली को जो है gohana की नई सब्जी मंडी में दोपहर बारह बजे इस रैली का उद्देश्य जो है दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर यह जो रैली है वो रखी गई है और पार्टी संगठन को मजबूत करने के लिए यह रैली रखी गई है और यह सोनीपत लोकसभा की रैली होगी। इस रैली में सोनीपत लोकसभा के अलावा प्रदेश भर के पार्टी कार्यकर्ता और नेता भाग लेंगे। सोनीपत लोकसभा में जो है केंद्र और प्रदेश की सरकार ने चहुमुखी विकास किया है, जिसके चलते हरियाणा में दो हज़ार चौबीस के चुनाव को लेकर पार्टी ने अपनी तैयारियां जो है पूरी शुरू कर दी गई है। सांसद रमेश चंद्र कौशिक ने किसानों द्वारा गन्ने के भाव को लेकर किए जा रहे आंदोलन को लेकर भी सांसद ने कहा कि जल्द ही किसानों को मनाने का काम किया जाएगा। साथ ही ई ट्रेडिंग का विरोध कर रहे सरपंचों को भी मनाने का की बात जो है सांसद ने की है। वहीं खेलों में हरियाणा कुश्ती संघ के अध्यक्ष पर खिलाड़ियों द्वारा लगाए गए आरोप को लेकर सांसद रमेश चंद्र ने, ने कहा कि मुझे इसकी जानकारी नहीं है। आप तस्वीरें जो देख रहे हैं gohana की नई सब्जी मंडी की तस्वीरें हैं, जहां पर रमेश चंद्र कौशिक और आला अधिकारी यहां पहुंचे हैं। पहुंचकर जो है यहां पर जो है रैली स्थल का जायजा लिया है। उसके अलावा जो है यहां पर पार्किंग की जो व्यवस्था है उसको भी दुरुस्त किया जाए। उसके अलावा जो है अधिकारियों के साथ जो है उन्होंने बैठक भी की और रैली स्थल का पहले सबसे पहले जो है उन्होंने जायजा लिया। जायजा लेकर जो है वहां पर gohana के एस डी एम आशीष वशिष्ठ और ए ए सी पी मुकेश जाखड़ मौके पर मौजूद नजर आ रहे हैं। आप सभी से अपील रहे कि इन तस्वीरों को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि जो है व्यक्ति तक यह खबर पहुंचे कि gohana में उनतीस तारीख को जो है गृह मंत्री जो है केंद्र के अमित शाह जो है वो gohana में दहाड़ेंगे, क्योंकि ये जो जो, जो एरिया है ये भूपेंद्र हुड्डा का गढ़ इसे कहा जाता है और भूपेंद्र हुड्डा के गढ़ में जो है केंद्र के गृह मंत्री अमित शाह हैं और काफ़ी जो है प्रधानमंत्री के काफ़ी नज़दीकी जो व्यक्ति हैं वो अमित शाह हैं, वो जो है gohana पहुंच रहे हैं। दो हज़ार चौबीस का जो लोकसभा चुनाव है उसकी जो है एक तरह से तैयारियां जो है शुरू कर दी है। आगाज जो है उनतीस तारीख से उनतीस जनवरी से जो है हरियाणा में जो है जो दो हज़ार चौबीस का जो चुनाव है उसका शंखनाद कहीं ना कहीं बजाने का काम जो है जो उनतीस जनवरी को किया जाएगा। और आप जो है तस्वीरें देख रहे हैं gohana के रेस्ट हाउस की तस्वीरें हैं, जहां पर अधिकारियों से बातचीत करते हुए सोनीपत लोकसभा के bjp सांसद रमेश चंद्र कौशिक सामने नजर आ रहे हैं। आप सभी से अपील रहे कि इन तस्वीरों को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि हर व्यक्ति तक यह खबर पहुंचे कि आज सोनीपत के सांसद रमेश चंद्र कौशिक जो है gohana पहुंचे थे और gohana पहुंचकर जो है उनतीस तारीख को गृह मंत्री अमित शाह की रैली का उन्होंने जायजा लिया और उन्होंने कहा कि बड़ी रैली जो है gohana में होगी और जिसमें गृह मंत्री के अलावा gohana हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल, प्रदेश के पार्टी अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ के अलावा जो है पूरे हरियाणा की जो कैबिनेट है वो भी यहाँ पर मौजूद नजर आएगी। आप तस्वीरें देख रहे हैं जहाँ पर जो है एक मैप, रोड मैप बनाया गया है। उस मैप के तहत जो है आगे की जो रूपरेखा है उसको समझा जा रहा है। रमेश चंद्र कौशिक ने अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दिए गए हैं कि किस तरह जो है आगे की जो कार्यवाही है वो किस तरह होगी, उसी को देखते हुए जो है आज बाकायदा जो है नगर परिषद के कर्मचारी भी यहाँ मौजूद आए नजर आए। उसके अलावा तहसीलदार, नायब तहसीलदार के अलावा भी जो काफ़ी कर्मचारी जो है यहाँ पर सरकारी कर्मचारी है वो मौजूद नजर आए। और बता दें कि उनतीस तारीख को गृह मंत्री अमित शाह gohana पहुंच रहे हैं, उसी की तैयारी के लिए आज सोनीपत के सांसद रमेश चंद्र कौशिक मौके पर पहुंचे। मौके पर पहुंचकर पहले रैली स्थल का जायजा लिया, उसके बाद जो है रेस्ट हाउस पहुंचकर जो है अधिकारियों के साथ एक बैठक का आयोजन भी किया गया, जिसमें जो है वह दिशा निर्देश देते हुए नजर आए। आप सभी से अपील रहे कि इन तस्वीरों को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप तस्वीरें देख रहे हैं gohana की तस्वीरें हैं जहां पर रमेश चंद्र कौशिक पहुंचे हैं। वहां पहुंचकर जो है अधिकारियों को दिशा निर्देश देते हुए नजर आए। आप सभी से अपील है कि ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।
है इसको जायजे को लेकर ड्यूटी लगाई है प्रशासन के पास दोबारा आपने जायजा लिया।
आज उनतीस तारीख को बारह बजे माननीय गृह मंत्री देश के अमित शाह जी gohana में आ रहे हैं। तो यहाँ पर मैं एक रैली करने जा रहे हैं, उसके लिए ही साइट इंस्पेक्शन भी किया था और उसमें जो टेंट स्टेज जो उन सबको लेकर आए थे ताकि सबकी ड्यूटियाँ लगाई जा सके।
सर किस तरह के इंतजाम रहेंगे?
बहुत अच्छा इंतजाम रहे और ये रैली बड़ी कामयाब होगी, अपने आप में एक उदाहरण पेश करेगी। इतनी ज़बरदस्त ये रैली होगी।
सर रैली का कोई नाम रखे आपने?
अभी रैली का नाम तो नहीं रखा, मैं बता दूँ आज बात, आज मीटिंग है।
कितने गैदरिंग पहुंचे?
कितनी बड़ी संख्या में?
काफ़ी बड़ी संख्या में आएंगे। आज मीटिंग है तीन बजे, उसमें हम रैली का नाम रख के फिर हम बता देंगे।
सर दो हज़ार चौबीस के चुनाव नजदीक है,
दो हज़ार चौबीस का चलो साल पहले तो वैसे तो भारतीय जनता पार्टी पाँच के पाँच साल चुनावी तैयारी में रहती है, अब तो लगना ही है, आखिरी साल है। दूसरा
सरपंच विरोध कर रहे हैं सर, रैली का, किसान भी लगातार गन्ने के
कोई नहीं, उनकी बात उनकी बात करके वो करवा देंगे। किसान ना अभी गन्ने वाला भी ये दोनों समस्या मुख्यमंत्री से बात करेंगे, इनका कोई ना कोई हल निकलवा।
खेल मंत्री के बाद सर अब जो है खेल फेडरेशन के अध्यक्ष पर खिलाड़ियों ने यौन शोषण के आरोप लगाए हैं, उसको लेकर क्या कहना चाहोगे?
उसके बारे में मुझे अभी कोई पता नहीं है, ना जानकारी है।